नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। geopolitics एक ही समय में कितना कॉम्प्लिकेटेड और इंटरेस्टिंग हो सकता है, इसका अंदाजा हम इसी चीज से लगा सकते हैं कि Russia का जो रिलेशन है वो भारत के साथ अच्छे हैं, वहीं पे भारत के रिलेशन China के साथ अच्छे नहीं हैं। लेकिन साथ में बीते कुछ सालों में Russia और China काफी क्लोज आए हैं, तो ये भी हमारे लिए देखना काफी इंटरेस्टिंग हो जाएगा कि अगर कल को किसी भी तरीके से China के साथ भारत के रिलेशन खराब होते हैं तो Russia का स्टैंड क्या रहने वाला है। इसी बीच इसी महीने के 3 और 4 तारीख को Kazakhstan के कैपिटल Astana में Shanghai Cooperation Organization समिट को ऑर्गेनाइज किया जाता है, जहां पे भारत की तरफ से पीएम मोदी पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, बल्कि हमारे foreign affairs minister doctor Jaishankar sir participate करते हैं और इसके पीछे अपना भी वजह है। साथ में अगर बात किया जाए Russia और China के बारे में तो इनके जो आपस के संबंध है वो भी काफी ज्यादा कॉन्फ्लिक्टिंग है, लेकिन हम इस चीज से भी इनकार नहीं कर सकते हैं कि बीते कुछ सालों में ये दोनों देश काफी क्लोज आए हैं। इस वीडियो में हम कुछ पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे और समझेंगे कि Russia और China के जो आपस में संबंध है वो इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों है। इस वीडियो में Shanghai Cooperation Organization क्या है मैं इसके बारे में डिस्कशन नहीं करने वाला हूं, क्योंकि ये वीडियो फिर काफी लंबा हो जाएगा। और जैसा कि हम सभी को पता है कि geopolitics में हर देश का एक अपना इंटरेस्ट होता है, वैसे ही China का इंटरेस्ट है, वैसे ही Russia का इंटरेस्ट है। साल 2013 में जब प्रेसिडेंट Xi पहली बार प्रेसिडेंट बनते हैं China का, तो इनका जो सबसे पहला ऑफिशियल विजिट होता है वो Russia होता है। और इस बार पांचवी बार जब व्लादिमीर पुतिन Russia के प्रेसिडेंट बनते हैं तो उनका जो सबसे पहला फॉरेन ट्रिप होता है वो China होता है। तो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि जब से प्रेसिडेंट Xi और व्लादिमीर पुतिन Russia को संभालते हैं तब से दोनों देशों को ये समझ में आ गया है कि आपस में इनके जो भी खटास है अगर उसको ये कुछ देर के लिए साइड नहीं रखेंगे तो जो वेस्टर्न कंट्रीज प्लस यूएस है वो सारे देश मिलके इनके आपस का जो दूरियां है उसका वो बेनिफिट उठाएंगे। तो इन्हीं सब चीजों को देखते हुए प्रेसिडेंट Xi और व्लादिमीर पुतिन काफी क्लोज आते हैं और अगर किसी भी ग्रुप में Russia और China आ जाता है तो वो ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा थ्रेट होता है वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के लिए। और उसके बाद बात किया जाए China और Russia के बीच में तो China के पास ऑफर करने के लिए बहुत कुछ है। कहने का मतलब है कि China अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत बहुत सारे देशों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कर रहा, जहां पे ब्रिजेस बना रहा, रोड बना रहा या पॉसिबली हर तरीके का डेवलपमेंट काम कर रहा। लेकिन वहीं पे अगर बात किया जाए Russia के बारे में तो इनका जो एक्सपेंशन है ये इस तरीके से नहीं है जिस तरीके से China है। कहीं ना कहीं Russia के पास ऑफर करने के लिए सिर्फ और सिर्फ वेपन्स ही रह जाता है। वहीं पे China इकोनॉमी की तरफ अधिक फोकस करता है। लेकिन साथ में कभी भी व्लादिमीर पुतिन ये नहीं चाहेंगे कि प्रेसिडेंट Xi का जो कद है वो और भी बढ़े, और सेम प्रेसिडेंट Xi भी कभी नहीं चाहेंगे कि Russia का जो कद है वो और बढ़े। लेकिन क्योंकि अभी Russia और यूक्रेन वॉर में है और वेस्टर्न कंट्रीज प्लस यूएसए को ये लगता है कि हर बात का जो सोल्यूशन है वो कहीं ना कहीं सैंक्शन से ही शुरू होता है। China के बहुत सारे कंपनीज के ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के द्वारा सैंक्शंस लगाया गया है, जहां पे China के ऊपर ये एलिगेशन है कि ये कि ये अलग-अलग देशों के ऊपर जासूसी करते हैं। वहीं पर Russia और यूक्रेन अभी वॉर में है तो सभी वेस्टर्न कंट्रीज हम कह सकते हैं कि सपोर्ट कर रहे हैं यूक्रेन को, तो उस सपोर्ट के कारण क्या हुआ है कि Russia के ऊपर बढ़ चढ़कर सैंक्शंस लगाए गए हैं। तो वेस्टर्न कंट्रीज ने क्या किया कि एक ही बार में, एक ही साथ में Russia और China को बेहद क्लोज ले आए। लेकिन वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि Russia और China का जो क्लोज आना है ये महज कुछ सालों का ही बात है, लेकिन उसके बाद जब सिचुएशन नॉर्मल होगा तो चांसेस ये है कि इनके जो आपस में संबंध है वो बैक टू नॉर्मल हो जाएंगे। कहने का मतलब है कि इनके बीच में जो कुछ हद तक का जो दरार है वो बना ही रहेगा। अब अगर कोई समझना चाहे कि आखिर में Russia और China के बीच में जो फ्रिक्शन है वो क्यों बना रहेगा, तो इसके पीछे का भी वजह है। जैसा कि हमें पता है कि Russia किसी टाइम पे यूएसएसआर हुआ करता था और 1991 में यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन होता है, तो इसी के साथ 15 देशों का जन्म भी होता है। अगर आप इस मैप को ध्यान से देखेंगे तो China का जो एक्सपेंशन है वो उज्बेकिस्तान में है, तुर्कमेनिस्तान में है, Kazakhstan में है। तो कहने का मतलब है कि China उन सब देशों में अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ चढ़कर कर रहा जो किसी टाइम पे यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था। और अगर आप व्लादिमीर पुतिन के स्टेटमेंट्स को अगर आप देखेंगे, पढ़ेंगे जो वो देश के अंदर देते हैं, तो वो कहीं ना कहीं Russia को फॉर्मर यूएसएसआर के इतना मजबूत बनाना चाहते हैं और साथ में वो एक्सपेंशन भी करना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं वो सारे देश जो किसी टाइम पे यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करते थे, वो लोग जब भी इस टाइप का कोई भी स्टेटमेंट सुनते हैं तो वो काफी अनकंफर्टेबल फील करते हैं। तो उनको लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि आज Russia यूक्रेन के ऊपर अटैक किया है, ऑलरेडी वो क्रीमिया को ले चुका है, तो कहीं ऐसा ना हो कि उज्बेकिस्तान या Kazakhstan में भी वो Russia अटैक करे और उन सब एरियाज को वो ले ले। तो कहने का मतलब है कि अगर China इन सब देशों में अपना इन्वेस्टमेंट किया है तो उसका भी एक अपना इंटरेस्ट है यहाँ पे। वहीं पे अगर बात किया जाए अफगानिस्तान के बारे में या ईरान के बारे में, तो Russia और China दोनों मिलके अपने इंटरेस्ट को दिखाना शुरू कर दिए हैं अफगानिस्तान में। तो कहने का मतलब है कि जब दो या तीन देशों का एक ही कॉमन पॉइंट या एक ही इंटरेस्ट होता है तो कहीं ना कहीं वहां से जो फ्रिक्शन है या वहां से जो क्लैश ऑफ इंटरेस्ट है वो भी होना शुरू हो जाता है। तो भले आज के डेट में Russia और China क्लोज आए हैं, लेकिन इस क्लोजनेस के पीछे का जो वजह है वो अभी का जो समय है वो भी है। साथ में अगर स्पेसिफिकली बात किया जाए Shanghai Cooperation Organization के बारे में, तो इसमें बहुत सारे ऐसे देश हैं जिनके आपस में संबंध अच्छे नहीं हैं। अगर बात किया जाए तो पाकिस्तान और भारत के संबंध आपस में अच्छे नहीं हैं और दोनों देश Shanghai Cooperation Organization का मेंबर है। भारत और पाकिस्तान दोनों एक ही साल में इस ग्रुप को ज्वाइन करते हैं और वो साल रहता है 2017, जहां पे भारत को पुश किया जाता है Russia के द्वारा और वहीं पे पाकिस्तान को पुश किया जाता है China के द्वारा। आज के डेट में पाकिस्तान बहुत बड़ा चाइनीज लोन लेके बैठा हुआ है और वहीं पे अगर बात किया जाए पाकिस्तान और ईरान के, तो इनके भी आपस में संबंध अच्छे नहीं हैं। लेकिन अगर वहीं पे बात किया जाए ईरान और भारत के बारे में, तो फेयरली हम कह सकते हैं कि हमारे संबंध अच्छे हैं। तो अगर आप इसको बहुत ही आसान शब्दों में समझना चाहें तो Shanghai Cooperation Organization एक ग्रुप है, लेकिन उस ग्रुप के अंदर भी मल्टीपल ग्रुप्स क्रिएट हो गया है। तो भले ये ऊपर से एक ग्रुप दिखता हो, लेकिन इसके अंदर भी अलग अलग देशों का अपना अपना इंटरेस्ट है। जैसा कि मैंने बताया कि Kazakhstan किसी टाइम पे यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था और चाइना बढ़ चढ़कर Kazakhstan में इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है। तो कहीं ना कहीं व्लादिमीर पुतिन जब इन सब चीजों को देखते होंगे तो उनको डेफिनेटली अच्छा नहीं लगता होगा। लेकिन क्योंकि आज के डेट में Russia को China से वेपन चाहिए और कहीं ना कहीं उनको सपोर्ट चाहिए ताकि वो यूक्रेन के साथ लड़ सके और बढ़ चढ़कर China Russia को सपोर्ट भी किया है वेपन से। तो अभी अगर आप Russia के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस पॉइंट ऑफ टाइम पे Russia को जो सबसे अधिक जरूरत है वो है वेपन्स का। तो इसीलिए Russia अभी चुपचाप बैठा हुआ है और China का जो एक्सपेंशन हो रहा है सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, खास करके वैसे देशों में जो किसी टाइम पे यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था, Russia China के इस एक्सपेंशन को चुपचाप से टॉलरेट कर रहा। जब भी कोई लीडर्स किसी देश में जाते हैं तो वहां पे उनको किस तरीके से welcome किया जाता है, तो वो सारे जेस्चर्स भी अपने आप में काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। जब प्रेसिडेंट Xi Kazakhstan पहुंचते हैं तो उनका काफी जोर शोर से स्वागत किया जाता है। तो इन सारे चीजों को जैसा कि इंडिया मॉनिटर कर रहा, वैसे ही डेफिनेटली Russia भी मॉनिटर कर रहा होगा। वहीं पे अगर बात किया जाए हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में कि ये पार्टिसिपेट क्यों नहीं किए, तो जैसा कि अब तक मीडिया रिपोर्ट है, 8 या 9 जुलाई को प्राइम मिनिस्टर मोदी Russia जाने वाले हैं, जहां पे वो डायरेक्टली मिलने वाले हैं व्लादिमीर पुतिन से। तो यहाँ पे समझने वाली बात है वो ये है कि जब prime minister Modi already Russia जा रहे हैं तो उनको शायद ऐसा लगा होगा कि अगर वो Shanghai Cooperation Organization में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं तो इस ग्रुप का जो इंपॉर्टेंस है वो कहीं ना कहीं कम दिखेगा। और साथ में जब भी किसी देश के हेड ऑफ स्टेट नहीं जाते हैं तो ये बताता है कि उनके नजरों में उस ऑर्गेनाइजेशन या उस समिट का कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है। तो यहाँ पे जो हमारे लिए समझने वाली बात है वो ये है कि Russia अपने हिसाब से चाल चल रहा और China अपने हिसाब से चाल चल रहा। जहां पे China एक तरफ Russia को वेपन्स भेज के सपोर्ट कर रहा और इसी बीच वो अपने सेंट्रल एशियाई देशों में अपने एक्सपेंशन को कर रहा बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत। वहीं पे क्योंकि अभी इस वक्त Russia को सबसे अधिक जो जरूरत है वो सिर्फ और सिर्फ वेपन्स का है, ताकि वो किसी भी तरीके से यूक्रेन के सामने कमजोर ना पड़े। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.